नमस्कार आप देख रहे हैं उत्तर प्रिदेश टाइमस और मैं हूँ आपके साथ जोती मिश्रा आए नजर डालते हैं आज की साथ बजे की साथ बड़ी खबरों पर केंद्री रक्षा मंतरी और लखनाउ लोकसभा सीट से बीजेपी उमीदवार राजनाथ सिंग और शहरी विकास राज्य मंतरी कौशल किशोर ने नमांकन किया ज़रान मुख्य मंतरी योगी आदित्यनाथ उत्राखंड के सीम पुशकर सिंग धामी भी मौजूद रहे रत पर सवार होकर नमांकन के लिए निकले राजनाथ सिंग नमांकन के पहले श्री राम के नारे के साथ भवे रोड शो करते भी नजर आए रक्षा मंतरी राजनाथ सिंग ने लखनाउ तो वही कौशल किशोर ने मोहनलाल गंच के लिए अपना नमांकन सौपा अमेठी से स्मृति इरानी ने किया नामांकर निस्मृति इरानी ने पर्चा दाखिल करने से पहले ये रोड़ शो किया इस दौरान मध्यप्रदेश के सियम मोहन यादव भी मौजूद रहे अमेठी में रोड़ शो के दौरान स्मृति इरानी ने कहा आपने हम सब की शोभा बढ़ाई है और अब आप अपना अशिरवात दे अमेठी से ऐसा विगुल बजे कि इसकी गुंजन पूरे विश्व में हो अमेठी फिर तयार है कि अपकी बार फिर मोधी सरकार सियम योगी का राहूल पर हमला बोले खुद को एक्सिजेंटल हिंदू कहलने वालों का भारत के इतिहास पर बोलना हास्या स्पथ सियम योगी ने कहा कि राहूल गांधी हमेशा अपने वक्तव्यों के माध्यम से चर्चा में बने रहने के आदी है जिनने भारत के इतिहास और भुगोल की जानकारी नहीं है मुझे आश्चर रेजबात का होता है कि राहुल गांधी बोलते समये उन राजाओं के योगदान को क्यो भूल गए जिन्नोंने भारत को बनाने में योगदान दिया जिन्नोंने हिंदुस्तान का इस्लामी करण करने के लिए कोई कोर कसर नहीं छोड़ी थी जिन लोगोंने अत्याच्यार की सभी सीमाओं को लाँग डाला था राहुल गांधी को इसके बारे में भी चर्चा करनी चाहिए एटा पहुचे राष्ट्रे अध्यक्ष अखिलेश यादव सपाप्रत्याशी देवेश चाके के समर्थन में किया संबोधन एटा के राम नीला मैदान में जन्समा करते नजराए इस दोरान उन्होंने विपक्ष पर तंच कस्ते हुए कहा कि समविधान बचेगा तो लोगतंत्र बचेगा और लोगतंत्र बचेगा तो वोट देने का अधिकार बचेगा हम समविधान के रक्षक हैं और वो लोग भक्षक उन्होंने आगे कहा कि एचा के लोगों को बीजेपी ने बहुत धोका दिया है इनका हर वादा जूठा निकला बस्पा सुप्रीमो मायावती सोमवार को बरेली के आमला और बदायू लोगसभा छेतर से बस्पा उमीदवार के समर्थन में जनसभा करती नजर आए इस दोरान उन्होंने विपक्ष को आड़े हाथ लिया इससे पहले रविवार को स्तियम योगी आदितेनात ने आमला में भाजपा प्रत्याशी धरमेंदर कश्यप के समर्थन में जनसभा की थी जबकि सपा प्रमुखा के लिए शियादव ने बरेली लोगसभा के सपा प्रत्याशी प्रवीन सिंग एरन के समर्थन में जनसभा को संबोधित किया था वहें इस दोरान उन्होंने भाज़पा पर हमला बोला था बीजेपी की 16 लाग मदाता परचियां होई बरबाद नाम पता फोटो में थी इस घढ़बडिया यूपी के कार्पू लोगसभा सीट पर बीजेपी ने 16 लाग मदाता परचियां चपवाई थी मदाता परचियों को वोचरों के घरों तक पहुचाना था लेकिन मदातर परचियों के नाम पे पता और फोटो गलत होने की वज़ा से वो बेकाल हो गई इतनी बड़ी गड़बडी होने के बाद दुबारा परचियां छपवा कर मंगवाई गई है फिलाल इस बुलेटिन में इतना ही यूपी की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे है उत्तरप्रदेश टाइम्स धन्यवाद